हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। बहुत ही सिंपल और easy recipe है, बहुत ही लजीज बनते हैं ये। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा। चलिए चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ और देख लेते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। Mutton pasanda 300 ग्राम है, मैंने इनको अच्छे से वॉश कर लिया है। प्याज तीन बड़े साइज़ का, टमाटर एक, दो से तीन हरी मिर्च, गरम मसाला कूटा हुआ आधा चम्मच, तेज़पत्ता, अदरक लहसुन पेस्ट एक चम्मच, लाल मिर्च, हल्दी, धनिया, ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हो, नमक स्वाद अनुसार। भुने चने, इनका फाइन पाउडर बना लेना है। कुकर में तेल गरम कर लिया है, मैं पसंदे डाल दिए हैं मैंने, इनको अच्छे से फ्राई करूँगी मैं। गैस की फ्लेम मैंने मीडियम रखी है, फ्राई करना है इनको। फ्राई करने के बाद इसमें मैं प्याज ऐड करूँगी और उसको भी हल्का सा फ्राई कर लूँगी। अब हम इसमें अदरक लहसुन पेस्ट ऐड करेंगे और कुछ देर के लिए पका लेंगे, इसका कच्चापन निकल जाए। उसके बाद हम उसमें टमाटर ऐड करेंगे। मैंने इसमें टमाटर डाल दिए हैं, टमाटर गलने तक पका लेंगे। इसके बाद हम इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। अब हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे, हरी मिर्च, इस सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, कुछ देर पकने देंगे, अच्छे से भून लेंगे इसको। अच्छे से हमें भून लेना है इसको, इसकी अच्छे से भुनाई करनी है। अब इसमें हम नमक ऐड करेंगे और मिक्स कर लेंगे और अच्छे से भून लेना हमें मसालों को। मसालों से तेल अलग ना हो जाए तब तक हमें इसकी अच्छे से भुनाई करनी है। अब हम इसमें चने का पाउडर ऐड करेंगे। इसको मैंने मिक्सर में वाइट पाउडर बना लिया था। मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से और कुछ देर के लिए इसको पकने देंगे।
अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको पका लेंगे कुछ देर के लिए, अच्छे से भून लेंगे ताकि मसाले अच्छे तरीके से पक जाएं और पसंदों में मिक्स हो जाएं। अब हम इसमें गरम मसाला, तेज पत्ता ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए सब अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है, मसाला मेरा बहुत अच्छी तरीके से भुन चुका है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे और कुकर की सीटी लगाएंगे। दो से तीन सीटी लेनी है मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए मेरा गोश्त गल चुका है, मेरा pasanday तैयार हो चुके हैं, रेडी हो चुके हैं, रेडी टू सर्व। ये देखिए मेरे pasanday बनकर तैयार हैं, बहुत ही लजीज और यम्मी से बने थे। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो।